अपनी पसंदिदा फिल्मों को देखने के लिए सब्सक्राइब करें Play Movies, बेल आइकन को दबाएं máximo से घ्बाइब करें के लिए सबाहब करें!!" अजmotion काओिने का सब्सक्राइब करें Teil , इर इभने के लिए एक सक्राइब करें। कर दो कर दो कर दो कर दो पहले हमारे होटल का बिजनस हंड्रेट परसंट हुआ करता था लोग दो-दो महीने पहले बुकिंग करा लिया करते थे लेकिन अब बरसों पुराने कस्टमर्स भी यहां नहीं रुखते सारा बिस्निस चौपट हुआ जा रहा है सर आप तो अच्छी तरह जानते है मादर सिंग कितना बड़ा उंड़ा है उसकी पीट पर हिम्मद भाई यसे और्गनाइजड प्राइम सिंडिकेट का हाथ है सर आप बुरा ना मानिए जब सारा शाहर हफता दे रहा है तो हम भी दें उंड़ा करती बढ़ाने में उनका साथ दें हम ऐसा हर्गिस नहीं करेंगे हमारा चाहे जितना भी नुकसान हो जाए हम उनके आगे सर नहीं चुकाएंगे मैं कमिश्र साहब से इस बारे में बात करूँगा लेकिन तुम लोग एक बात का खैल रखना इस बारे में सूरज को बिल्कुल पता नहीं चलना चाहिए सर अब सूरज जी को तो अल्लेडी पता चल चुका है ओ माई गॉड कहा चाहिए साब सिगरेट या पान जान चाहिए जान तुम्हारे नाए मादो सिंके मादो सिंके मादो सिंके अ आधो चुहा कि यह लोग मेरी तरफ आ रहा है कही और जा रहे है क्यूं दिखाई देना बंद हो गया क्या वोला तुने अच्छा सुनाई देना भी बंद हो गया अब अंदे भैरे अब तुमर गया डर गया मुझे जब कुछ दिखाई नहीं दे रहा है तो मैं डर हो किससे देखता हूं इन्हें मेरी आउक प्रॉब्लम यह है कि मज़े दिखते दिखते अचानक देखना बंद हो जाता है कानों का यह प्रॉब्लम है कि सुनते हुचा सुनाई देता है इसलिए कान का मशीन कभ लगाना है और यह चश्मा कभ लगाना है कैसे लगाना है ताइमिंगे तरा करें पड़े हाँ तो सिंह मौत तेरे सर पर नहीं पुपा इनके सामने ख़िए सोट पोट पहन कर नादागिरी करने आए हो साथ अब ठीक है मादव से अब ठीक है मादव से अब ओ तु पागलत नहीं है मौत से डर नहीं लगता तुझको मौत से वो डरता है जिसे जिंदगी से प्यार हो तेरी शाइरी कि अ हुआ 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 से घुआ हो खिर थाक्षर है प्री ख्नोत अनुआ लगत है बहुआ है कि अधिया तो तुम लोगों के लाड़ प्यार नहीं इसे बिगाड़ दिया है क्यों तू तो सबसे ज्यादा इसे प्यार करता है इसलिए तुफिकर रहती है कि दुबारा कभी उनके मुह मत लगना कोई छोटा मोटा गुड़ना नहीं हिमत भाई भगवान न करें तुझे कुछ हो जाता तो तेरे बाभुजी का क्या होता है अब जोरच मतलब उस बलोन सींग का बेटा अरे क्या है चौप उसने हिमत आई की हिमत को ललका रहा है मैं उसके हाथ पर तोड़ूआ कर मौल रोड के चोरवे पर फिक वा दूगा अगा क्या रहा है कर दो कर दो कर देखा मेरी पेटी कितना अच्छा व्यानों बजाती है अरे ऐसे क्या देख राया है पैचाना इसे सुपमा अर तुम सुरज अरे वाह ये अच्छा इंट्रडक्शन हुआ तुम दोनों को किसी ने एक दूसरे से नहीं मिलवाया फिर तुम दोनोंने एक दूसरे को कैसे पैचा लिया हां बुआ बाबजी ने कली तो बताया था कि उनके बच्वन के दोस्त चीम आंकल आ रहे हैं तो उनकी बेटी सपना ही होगी लेकिन वेट्टी तुमने यसे कैसे पहचाना है जाड़ी अक्षन की बात ही करते रहते है और कहते है कि हमारे दोस्के घर में भी एक शायर है शायर बहर तो नहीं कुछ तूटा-पूटा कभी-कभी लिख लेता हूं ओ सूरज पुतर है सूरज, सूरज, सूरज काका की हाल है जीता रहे, जीता रहे, जब फिपाल है ठन प्या गई यार पर आप लोग यहां कानों से आ रहे हैं ये, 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 लेने कहते मैं मान घर पर भी आ गए और ये जनाव इस्टेशन पर ही बैठे हुए अरे मुझे क्या पता था कि भटिंडा से आने वाली लड़की इतनी मौडन होगी एक सीधी साधी लड़की सलवार कमिस पहने गाड़े से उतरी यह वाँ देख रहे थी, मैं पहुंच गया, मैंने का सपना है मेरी बदनसी भी देखिया, उसका भी नाम सपना सपना नहीं, रचना, रचना नाम था जिसे आप सपना समझ रहे थे जो भी है, मैंने सपना समझाना, मैंने पूछा पिता जी कहा है, जी वो चल बसे मैंने का गाड़ी में, उनने जी गाओं में, मैं तो वहीं बैट के शौक बनाने पित्त में सब लोग आगे, और चिमा साब इतने करीब आगे, अब आप सोची, जो आदमी जिसका शौक बना रहा हो, सामने कड़ा हो, तो कितना शौक लगे या जल्दी खतम कर, एक पैक और पीना है अभी, हाँ अरे जवानी की बोल खोलने से पहले यह तो देख लेके जवान बेटी सामने बैटी है, कोई शेरम है, कोई हया है, अरे से सब कुछ बता दिया होगा, क्यों सपना, लेकिन एक बात तुमारी ममी ने नहीं बताई हो, जो उन्हें भी पता नहीं थी, मैं बता दो, बताओ, ब मैं नहीं, सारे मर्दे से होते हैं, खाना खाव खाना, यार चीवा, मजा आगया तेरे आने से, उसे नहीं और रोक जाना, इतने जल्दी क्या है जाने की, यार, दिल तो मेरा भी यही चाहता है, पर क्या करूं अगले हफते तक, मेरा वहां पहुंचना बहुत लाजमी है, लेकिन हमारी सपना यही पर रहेगी, येस, बट सपना के कॉलिज की एडमिशन का जिम्मा तुम्हारा, बेफिकर ही आंकर, एडमिशन हो जाएगा, सूरत, देख एक ड्रिंक का रहा, यार, बलवंद, सूरत से मिलके बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी मिली यार, अच करना वो अपनी मा के प्यार के लिए तरस जाता, पापुची, सूराज आपका बेटा नहीं है, देटी, वो मेरा अपना बेटा नहीं है, लेकिन बेटे से कम भी नहीं है, वो मेरे लिए, इतना सथा, जब मैंने उसे गोद लिए, बहुत बड़े खांदान का अबन नसीब बेटा है, जिसे कभी अपनी मा का प्यार नहीं है, उसकी मा ने हमेशा उसे अपने से दूर रख, उसका पूरा बच्पन अकेले तनहा सर्वन्स क्वाटर में हुजड़ा, यह सोचते हुए, कि उसकी मा का सारा प्यार, सारा दुलार, सिर्फ उसके छोटे बाएं के लिए क् जसकी मा का सबने साजी कि ए उसकी मा प्यार बाएं के लिए। हाहा हुँँ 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 सुल गये जमी सुल गया आसमा नींद में खो गया देख सारा जहा पलकों पे सपने सजाए धिर धिर बाहों में छुराए मांगागा के सुलाए आरिया नींदी आतुआ नींदी आतुआ सुल गये जमी सुल गया आसमा नींद में खो गया देख सारा जहाँ जाने लगी परचाईया आने लगी तनहाईया चांद तारों से रात सजने लगी चैन की बासुरी दूर बजने लगी कोई पर उड़के आए जिन मिल दुनिया दिखाए मौगागा के सुलाए आरिया निंदिया दुआ निंदिया दुआ सुल गए ये जमी सुल गया आसमा निंद में खो गया देख सारा जहाँ पापा पापा सुठाट सोणू बेटा कैसा है अरे तो आज तुने फेर खाना कियो नहीं सुनाती यब कर दो फूमा के बाश लेचे लो पापा पीजा आए पापा प्लीज पापा पीज वह मेन नहीं आए नहीं पिटाप वह तुमारी अपनी माग है तुमने उसे के कोक से तो जण लिया है पपा को महा मुझे प्यार घरसोंल पेटा तेरे हर सवाल का जवाब तुझे मिल जाएगा बस तु बड़ा हो जा मुझे मात लेज चलो मुझे मात लेज चलो पैटा मेरी बात पैटा पैटा हाँ हर जगह ढूंड कर आया तुझे जब कहीं नहीं मिला तो मैं समझ गया कि मेरा यार इस राजपूताना हवेली में खड़ा अपनी मा को याद कर रहा होगा आज पिर ऐसा क्या हो गया मेरे यार जो तु अपने बीते हुए कल से मिलने चला आया पूजे उसका चहरा आज भी याद है न? कोई अपनी मा की सुरत भूल सकता है? पस कहीं से भी आया मुझे अपने सीने से लगा ले क्या कहुं यार दर्द ने जनम दिया तुझे? या जनम ने दर्द ही दर्द दिया तुझे? बदा नहीं क्या सच है दर्द पराज जमाना है खाले मेरा प्रमाना है शराब पीने को शाक नहीं है लेकिन को वह मुझात कि इकने पदमाएक से जोनो इससे आवाज है चलिया देखते हैं चलिया न कि क्मक्ञा दादी मा, दिन में सूरज से मिलके, कोई सोच भी नहीं सकता, कि रात को, यही सूरज अंदेरे में डूप जाता होगा, यही ना एक मा, अपनी आउलाद को छोड़ कर चली गई क्यों दादी मा, यह तो हम में से किसी को भी नहीं मालू बेटी सूरज को भी नहीं मालू जिन्दगी में कई सवाले से होते हैं जिनका जवाब ना मिली तो इनसान न जी पाता है और ना ही मर पाता है कोई परियाती नहीं सपने सजाती नहीं आके वो लोरिया फिर सुना दे मुझे गोद में लेके तू आसुला दे मुझे लुक छुप मुझे को सताए ना मेरे सामन आए कहें मुझे ऐसे रुलाए आरिया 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 सोगे ये जमी सोगे आसमा आरिया आरिया बातुच चाने नहीं हो तुमने कभी सोचा है सूरज खुदी पुजा-पुजा सा रहने लगे तो आस-पास कितना अंधीरा हो सकता है तुम्हें शायद मालूम नहीं तुम्हारे दुखी होने से औरों को भी तकलीफ हो सकती है और फिर उपर वाला किसी के भी हिस्से में सिर्थ दुख नहीं लिखता उन दुखों के साथ-साथ वो खुश्यां लिखता है प्यार देता है बस इंसान को कभी-कभी वो दिखाय नहीं देता इस तरह शराप में डूबने के बज़ाए उन खुशियों को उस प्यार को तलाश करो जिंदगी का एक दूसरा रूप भी है जो बहुत खुबसुरत है उसे जी कर देखो अगर मैंने कुछ ज्यादा बोल दिया हो तो मुझे माफ कर देना मैंने तुम्हें अपना दोस्त समझा इसलिए अचली मुझे भगवान क्या नहीं तुम्हारा शुक्रियादा करना चाहिए क्यों क्योंकि तुम्हारी वज़े से मुझे कॉलेज में अडमिशन मिली सुरज बेटा माजी कैसे हो बेटा अरे आपको ठंड लग रही है बेटा पहाड पर गई थी ना वहां पर बहुत हावाद चल रही है इतनी ठंड लगने लगी मुझे मैंने सचा थोड़ा चल फिर लो तो घर में आ जाए ये लो अभी जाकर कंबल खरीगा जुक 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 जूर बेटा भगवान तुझे जिंदगी में इतनी खुशिया दे इतनी खुशिया दे कि हमेशा खुश रहे बेटा हमेशा खुश रहे कौन थी ये सुरज एक दुख्यारी है जिंदगी भर लोगों के बरतल मांचती रहें कप्रेद होती रहें चांती है क्यों अपने बेटे के लिए और जिस तिन ये बेटा बड़ा हुआ मांकर छोड़कर चला गया उस दन से बिचारे बागलों की तरह खुम रहे है भी अचीब तो नहीं है कभी बेटा मा चोड़कर चला जाता है और कभी मा बेटे को चोड़कर चली जाती है सुरज अरे क्या बात है वाँ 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 अरे पूरे बचिंड़ी तुम्हारी है यह यह खा लेकिन बाबुजी आप लोग डिनर पे सुरज का अंतिसार नहीं करते हैं वाँ सुरज के संहते हैं वाँ सुरज, हाँ सुरज कंद जय जा मुझा वशिय करें भासा जमाले एक शेर होजाए, सुना दो बिटा, कोई रंगीन सा शेर सुना दो तुमारे चाचा को अपनी जवानी आदा आजाए सुना ना सुरज ना सुरज, सुना न सुरज कमान सुरज कल शाम से उसके तसववर का नशाथ है इतना नीद आई तो आँखों ने बुरा मान लिया कल शाम से उसके तसववर का नशाथ पाई तना नीद आई तो आँखों ने बुरा मान लिया मुहावबत हुई है सनम चोरी चोरी कि हमने तनी है कसम चोरी चोरी जमाने को इस की खबर भी ना होगी कि मिलते रहेंगे जो हम चोरी चोरी मुहाबत हुई है सनम चोरी चोरी कि हमने तनी है असम चोरी चोरी आखों से दिल की बाते करेंगे अपनी जुबा से कुछ न कहेंगे बेताबियों का तनहाईयों का ये दर्द दोरों मिलके सहेगे हमे चाहतों ने हसी गम दिये है उठाएंगे हम भी ये गम चोरी चोरी कि अच्छ प्रद दोरी थे तोरी देखा तुम्हें ज़ जाने तमन्ना शायर बने हम पहली नजर में हमने रखा है तुम को चुपा के इन धड़ तनों में पर्दों के घर बे तुम्हारे जिवाना कहीं चैन आये किया तुमने हम पे सितम चोरी चोरी महाबत हुई है सनम चोरी चोरी कि हमनी तुनी है कसम चोरी चोरी उन्होंने एक बार क्या कह दिया कि शराब बुरी चीज है तुमने शराब छोड़ दी है फिर भी तिरसत बैठा तो हूँ ना ने ने शराबी शराब खाने से जाए शराब से ना जाए देख सूराच तुस अपना से बोल दे कि तूस से प्यार करता है अरे देर के शचाज़ी शुदाओं भाई साब अब कान के वैसे पैसे रुपाए क्ये तेरा सो रुपाए थे रहा सो रुपये इतने कम दोसों और दे देता हूं तिप के देर अजा सुनने में अच्छा लगता ना तो है कि अ आदे लो पिर दो दॉसरे जे में ओके है तीसरे में इंदे दो जे भी नी ए लगता मेरा पोस्ट चोरी अगया यार देखिए भाई साम मैंने आज ही धन्दा शूरू किया और आप मेरी पहली सवारी हो इतना भारी भयानक मजाख मत किजी देखिए मेरा हाट फेल हो जाएगा मेरा खुन के लदाब आप अंदर हो जाओगे फाइदा क्या रहा है कमाल की एद्म है आप आपको तो अपने बहडी के पड़ी हुई है क्या मेरे जेप पांथ सो के पांथ सो नोट चुलाएगे पर आपको दो हमदर्दी नहीं है यार लगता है कि इनको हम्तर्द्र और दिखा़नी की इदा फ़िँ बाई हो इनंके बात चोकी देने हो किरा आझिये के दुछानु कि आप ! प्रमापंट उन्हों इसको काफी देर से मैं तमाशा देखरा भी को सबस्ता है और देख्ता है नहीं है यह एक नव खांदान नहीं लगता है बिल्कुल सही पाचाना अपने बिग ब्रदर मैं सची बहुत उची कांदान का हूं क्या करूँ अफॉचिनली आ लॉसमें पैसे देदे देता था ट्रेड़ कार्ट भी थे उसमें यह एक गाचे में पी ब्रदर कामचा कि अहां यह उपका पाचा लगाचा कार्ट अपकी आपका पाचा अपकेश माफा थे तर्ये आपकी अपैसे अपशने आपके नहीं खी अचीच कार देजिए मैं दून आपके अपके अप्रमस यह यह एडिरी यह बंग क्योंक दो थे जए । शूरज स में पार्टन पर्डरोयल रोलोडियो टूर्डराइब क्या। जिल शुआ अच्छी अच्छी आप्ती कमाई मैं एलो तुम्हार तुम्हार राज कि अच्छी में जया किवस्त नहीं क्यों आज तो सूरज बाबुने पैसे दे दिये कल कॉन देगा मन्हुस राज चाहन डामिग चेक अगैन मेरे नाम से बुकिंग होगा सॉरी सर आपके नाम की यहां कोई बुकिंग नहीं है है यहां तो सूरज का बच्चा का है एक स्कूज मी सर आप हमारे बॉस के बारे में बात कर रहे हैं बॉस होंगे आपके मेरा तो बच्पन का दोस्त है लंगोटिया यार है अनिदे शाले को तो चौप और ऐसे लगाऊंगा ना एक तो हाथ पर चोड़कर मुझे यहां बुला इसलिए बूल गयां यहां यहां रहता है लेकिन सूरज साप्ट ने तो आज पीना चोड़ रहा है शाया इसलिए बूल गया जाए जल्द बाजी में चले जाए और आपकी नोकरी भी साथ चलीजाए बागे जाए धुट सिर साइम अई रहा है वो आप कंट नाम का मैं रहा जाता हूं सुरज को बताना मत मैं आरोखा हूं मत देखना चाहता हूं उसे कब मेरी याद आती है राइट सर ऐसे मुंडी क्या एलार है आपको आपके बाप की का समय है सर आप शायद अपने दोस्त के बारे में बताना भूल गए थे लेकिन मैंने उन्हें रहने के लिए स्वीट रूम दे दिया है दोस्त राजा और सर प्लीज आप उन्हें यह मत बताएगा कि मैंने आपको याद दिला दिया है कि वो आगे हैं उन्होंने मुझे मेरे बाप की कसम दिये ना सर वैसे भी मेरे बाप का देहन्त हो चुका है तो कसम तूर जाए तो फर्क नहीं पड़ता है ठीक है स्वीट रूम ना आपको मैं समझाता हूं सर वो क्या रहा तुम लू क्या देख रहा या जाओ ना अरे रोकब इसका समान उठागर बाहर पेगो सर वो क्या आपस की बात आपस में प्टाले थे ना अरे इनको भी तो देखने दो यहां पर मैं 400 बीसी करने वालों के साथ क्या करता हूं सर यह क्या कर रहा है यार जाना सर भाइक में चलो तुम ही पेगो सर भाइक में सामा अरे बेटा तुम अरे रस्तोगी अंकल आंटी अब इसे जानते हैं हाँ जैपूर का है बहुत बड़े घराने का है इसकी बहुत बड़ी कोटी है अब बताई और बेटा चुटिया मनाने यहां लेकिन कोई अगर चुटिया मना दे तो न अरे नहीं यहां के पहाल बहुत खुबसरत हैं और यहां के पाहल ख़तरनाग भी बहुत हैं जो यूशल यूशल यंगमान जो यूसल आपने है अजो तुम जाओ एक्स्यूज में वे तो विदाउट लागेच सब कुछ लिए कर अंदर ओं तेको माना की तुम्में कच्छे खान भाई यहां लगा बड़े भाई इसलिए क्योंकि हर बार आपने बड़े भाई की तरह मेरी मादद की क्या मैं आपको बड़े भाई के बुला सकता हूं शुक्से थैंक्यू बड़े प्रॉब्लम क्या है मां मेरी जबर्दर से शादी करवाना चाहती जबके मैं किसी और लड़की से प्यार करता हूं अच्छा कहा है वो लड़की पते का तो पता नहीं हां लेकिन पता चला है कि वह इसी शहर में बड़े भाई एक ही जलक में मैं उसे तिल दे बैठ तुम ने उसे फैशन शो पर देखा तस्वीर भी खीची होगी तेखने से फुरसत मिलती तब तस्वीर खीचताना बड़े भाई है वोश ही उड़ गए थे अजीब लग रहा ना आपको लेकिन बड़े भाईया है यह दिल का मामला होता ही ऐसा है है हुँ सोच रहे हैं आप गोर से लगता है किसी के प्यार के चक्कर में है रहा है है सोच रहा हूं कि बेभकूप हो तो लड़की का पता मालूम नहीं उससे ढूंडे निकले हो किसे डूड़ोगे आपकी मुदद से बड़ भईया आप मेरा साथ देंगे तो मेरा काम उचाएका प्लीज बड़ भईया प्यार काम आमला है ह् हां ठीक है तुम रेंकोर अरे इसी नजर लगी मेरे टेक्सी पर धंदा बंद करके एक त्यंदा कंप यह लोगा है तो आया क्यों बता आप आया आप आये मेरी जिन्दगी में अच्छा मैं आया हम कहीं पिछले जनम के रिष्टेशार तो नहीं कुब मेरे बिछले में भाइब तो नहीं कमाल है यार मेरी मूगी बाद चिंदी आपने मैं भी यही सोच रहा था था भाई मेरे भाई अभी हमें एक दूसरे की मदद करनी चाहिए ना कौन किसकी चरेगा आप पहले कीजिए न क्या अरे मेरी मदद यार अच्छा ठीक है किस लड़की को छेड़ने आये हो आपको कैसे पता चला मैं यहां लड़की को छेड़ने आया हूं आपकी शकल देखके बोलो थकाद लगता हूं अरे तो ही तो पॉलिटेक्नी कॉलिज है शहर में एक आतुछ चक्र मार चुका हूं तो फिर यही कही होगी न वो यही कही होगी मिल लो दूढ लो और छेड लो म मेरी कचोड़ी सेंविश सबोसा अपे कैटिन बंकर आएगा मनू सुनिये अच्छा तो तुन्यों को बता दिया ना तुम्हें बुला रहे है सबना है सबना है पचाना नहीं नहीं कमाल है वागी बटेंडा में सब ठीक है ना हां लेकिन आपको मैंने पचाना नहीं ना आले यह, मैंने पचाना नहीं को सबना है अब सबसे लेकर अब तक आ ti को सबना रहे रहा हूं जब तो मैं निक रहा नहीं तो तो मैं थे फैसे मंने आलो हो सबना नहीं मैं इनको सकता हूं अपकॉस जान भी देसकता हूँ या नहीं नहीं सबना जान देने को मत कहना वना अंदर हो जाएगी वह अच्छा तो मिरे ली कुछ भी कर सकते हैं अपकॉस उस अठ मी को देख रहे हो त्रणाव आप्तुड़ें गुट्सूड़ेंस। इसकी टोपी लेकर रहूं। क्यों प्रिंसिपल साबुटेंगे नहीं। अब हमारा कॉलेज भी डान्स कॉंपेटिशन में हैं। तोपी लानी है ना उनकी। पतलून तो नहीं हैं? यहां। अंकल अब प्रिंसिपल साह भी भी चोड़ेंगे नहीं अब हमारा कॉलेज भी डांस कॉंपेटिशन में हिस्सा लेगा अब्सक्राइब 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 नुझे भी जाएबड कहता है कि आप उसके बड़े भाई हैं और उसके पास आपका काट भी है मैं साशे को कहां से ये काट पे बैठा इसको पैक कर दो कर दो कर दो मुआ जी आप तो कहती थी के सूरज घर के कामों में कभी साथ नहीं चलता लुक्ष अगर वो देखिए वो तो जूरज भी पसंद कर रहा है हम अरे हम सूरज में काफी बढ़लाव आगया है ये तो वही जाने वो दिखाना जरा जूगी ये के साथ कितने का है सपना तुम भी अपने लिए कुछ पसंद करो ना पसंद करो न नहीं बापजी मुझ जू अहां, बड़ा खुबशुरा था रहे, किसके लिए ले रहे हूँ? तुम्हारे लिए, इसे पहन के देखाओ, खोदी पहना दो वाव, कैसे लग रहे है? अब खुबशुरत लग रहा है सूरज बाबू, सूरज बाबू, सूरज बाबू प्या कर दूँ, नहीं से जड़ा सिर्ची संभाल के रखना, मैं बाद मिर लूँगा ऐसे बोल, क्या प्यकी? पेप्सी, तू? पेप्सी, पेप्सी, क्या बात कर दिया याद, मैं तो कॉफी लूँगी यह लड़का है, जो कब से मेरे पीछे ही पढ़ गया है देख, देख, किदे है वो काट फिकरो, ठर जाए क्यों? दादे, नहीं अमीर दादे यही है वो लड़की इसको छड़ेगा तू? हमारी लड़की को छड़ेगा तू? यह यही आदे, पॉरी हिस्ट्री निका ल गई है अदुरूज Parliament अहिवे हैं टो चुण पुपा जी बागी सब तो ठीक है ने पैंट की चटा रहे हैं आप असानी होगी ना तुझे के समाने में तुझे बात ते वह जो गलत काम करते हैं नहीं छोड़ूगा तुझे अच्छा जालेंगा अच्छा जालेंगा तुझे तुझे लोगा अच्छा जालेंगा तुझे अच्छा यह की आशकी आशकी हाशकी हाशकी आशकी आशकी पर ना जाना अशकी आशकी आशकी अउडियो शडियो शडियो video यह पेरी अदास अदा मुझे यू रातों में तो कि दू है जबी अब तुम मेरे हर खाबों में पसारे ही है मुझको पसारे यू बातों में में वे किसे में ही जुआ जाहे किसी की आथों में आशकी, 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 आशकी आशकी, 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 आशकी सब्सक्राइब रहा है जो मेरा राच्चा है वादू आटू जिनुके लिए प्यार इतना चिपा है इस दिल में सनम देरे लिए तो आम दखते हैं मुझको सोजनम भी देरे लिए अशकी आशकी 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 क्या करूं तुमाहरा? बड़ भाया, जमाना दिलवा दीजी ना ताकि तुम फिर से सलाखों के पीछे चले जाओ, अच्छा लगता है तुम्हें तुम्हें? बिल्कुल नहीं बड़ भाया, अपने खांदान का पहला वो अंसान हो जो सलाखों के पीछे गया होगा देखो तुम्हें काम करो, मुझे उस लड़की से मिला दो, मैं बात करता हूं तुम्हें अरे पहले मैं उसे पटा तो लूँ बड़ी भाया, फिर मिलवाँ मैं? काने साशी को माफ कर दो, समानत के पेपिस में शाम को साहिन करने आजाएं अच्छी तरा पुजा कर नई नोकरी बिली बुजो के होगा जे मयाम बे गौडी मया आइसा पड़, पनाए देरा मेरे गवाज शुक्री पूपा, यार थे क्या उतारी जा रही है मेरी मा कहा करती थी, जब कोई रास्ता नहीं मिले, एक रास्ता पर निकल पड़ना, मन्जिल मिल जाए की पर आपको तो आपकी मन्जिल मालू है, नोकरी और फिर नोकरी से निकाले जाना फिर ये आरती किसलिए पैसा पैसा कमाने के लिए समझे हैं, पैसा पहुंचाना सारा प्रिसा क्यों, पैसा क्यों? दो आदमियों के इसट वारि देनी है कौनसे थो आदमियों? एक वो, जिसका मैं कुछ देनी का सकता हूँ दूसरा वो, जब यrick UX जाता है उसके जवानत करवाता है कौन है वो वह लुपका लफंगा गुंडा मवाली जो कॉलेज के चकर पर चकर काड़ता है और सपना को छेड़ता है कौन है ये ये वही है जिसकी तक्सी का बिल तुमने चुकाया उंचे खानानवाला 420 सपना के नाक में दम कर रखा है उसने पर अपनी सपना बिटिया उसकी शकल भी तेखना नहीं जाती है पर ये बेशरम उसके पीछे हाथ धोके पड़ा हुआ है करतार जी सर राजा कहा है राजा कहा है यह यह जाए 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 यह घूल पहलं को फटेशने आ हम अपना नहीं हूं तुम्हाँ मेरा काम कर दीजिए आ है कसं खाकर कहता हूं आपको पर्मनें राखने दिला दूगा अपने कंपने नोगे दिला दोगे लेका मिस्टर अगर सुमूचे खाना से उना तुम नीचे खाना से नियों अरे आप मेरी बात कि अधिक लिए लेकिन क्या हुआ बड़े भाई का नाटक सब नहीं के सब्सक्राइब की लड़की है हमारी महवान है अरे दुबारा उसकी तरफ आख उठागर भी तुने देखा ना जांसे मार दूंगा है हम सारी बड़े बड़े हैं लेकिन मैं ऐसा कोई वादा ने कर सकता हुआ है हुआ है हुआ है हुआ है चेड़े गा दूसरे हाँ है देखिए बड़े बाई मैं आपकी बात इसद करता हूँ लेकिन उससे कही ज्यादा सपना से प्यार करता हूँ आप आप समझते के आपने आपको मैं को एरा गैरा नहीं हूँ लगूई सिंग चावान का बेटाव जावान इंडास्री का इस जूट बोलता है है मैं जूट नहीं बोल रहा हूं बड़े भाईया आपके शहर में जो राजपुताना हवेली है वो मेरी है फिर जूट वो सावित्री देवी की है हाँ वही सावित्री देवी मेरी मां है मां है वो मेरी अब आपको होगी कि मैं जूट बोल रहा हूं मैं आपसे एक सवाल पूछता हूं क्या अपनी मा को मा साबित करने का कोई सबूत है आपके पास बताओ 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 आपका होटेल छोड़के जा रहा हूँ यह शहर छोड़के नहीं जा रहा हूँ आपको जो करना है आप कीजिये मैस अपने से तो यह जाओंगा बस यही सुनना चाहता था तो तुमारे मुझसे है चाहता था कि तुम इसे कितना प्यार कर दिया मान गया राजा तुम वाकिए बहुत प्यार करते हैं सपना से वैसे तुमारे प्यार का विश्वास्ता मुझे विदन दिल में कुछ शक भी था इसलिए मुझे इंप्यान लेना पड़ा राजा माफ करतो मुझे राजा हम सुर रहे हैं शुर अपनी मां को अकेले छोड़कर तुम चले हैं कौन ख्याल रखेगा उनका अगर नहीं भागता तो अब तक तो मेरे फेरे पड़ चुके होते हैं तो सोजवो बड़े भाईया सपना का क्या होता कौन करता सपना से शादी I'm just joking big brother सपना से शादी करने का सपना तो हजारों लोग देखते होंगे अगर मैं सपना का सपना हर रोस देखता हूँ दरता हूँ कि अगर मेरा सपना तूट गया ना तो मैं जीओंगा कैसे अगर एक तस्वीर मिल जाती तो बड़े भाईया तस्वीर के बज़ाए मां को सपना से मिला तो कमाल करते हो बड़े भाईया मैं खोदी उसे पूरी तर से नहीं मिला और आप कहते हो माँ से जाकर मिला दू बड़े भाई मैं यह भी नहीं जानता कि वो मुझे पसंद करती है नहीं मां को मिलने से इंकार कर दे तो नहीं करें असली नहीं बड़े भाया मदद कीजिए प्लीज देगे वह आपके घर में रहती है आप यह बाते मानती है आप उसे समझा देजिए ना कि मैं अच्छा लड़का हूं हां काफ हो जाएगा मेरा प्लीज प्लीज मैं बात कर लेता थांक यू थांक यू थांक यू बड़े भाया थांक यू वरी बात्सुन मां को जल्दी से पुला ले अभी पुला ता हूं अलो अलो मा राजा राजा तू नालायक बुद्धू बेवकूफ पुल्लू कथे पाजी कहा था इतने दिन तू बहुत दिनों बात-बात कर रहा हूं न तू आये दे रही है मां उसी से तो मिलने यहां शहर आया हूं मिल चुका हूं से मां आपको मिलाना चाहता हूं आप जल्दी आहां जाहिए मां इतनी बड़ी हवेली में अकेला कैसे रह सकता हूं बिना पैसों की इतने दिनों से इतने बड़े होटल में ठहरा कैसे तू मां शहर में एक दोस्त मिला है अचली दोस्त ने मां भाई मिला भाई उन्हें मैं प्यार से बड़े भाईया कहकर बुलाता हूं सब उनकी महरबानी है एक मिन आप उनसे बात कीजिए अब हां एक बात कीजिए उनसे हलो हलो बेटा आप आ रही है ना मैं वहां जल्दी आ रही हूं प्यार यह जो राजा जिस लड़की की बात कर रहा है क्या तुम से जाते हो हलो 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 है तुम सुन रहे हो ना मैं कह रही थी कि हाह मां मैं उसे जानता हूं मां वह बहुत अच्छी है वह हाँ मां मां तु जल्दी यहां आ जा ओके ओके बच्चे बाए ओके बाए क्या बात है बोड़े भाईया आपके आँकों मैं आसूं क्या हूँआ बाए मां से बात की तो मां की यादा गई सपना तुम अभी तक शोई ने मुझे किया वादा तोड़ दिया ना तोड़ दिना अमारी दोस्ती दोस्ती नहीं तोड़ी मैंने तू मेरी दोस्त है और हमेशा रहेगी हां वादा टूटके है मुझे से क्यों आच्छा ये बता तुम ने कभी प्यार किया है ये कैसे सवाल हुआ बहुत ही सीधा और साफ सवाल है तुमने कभी किसी से प्यार किया है बहुत प्यार प्यार अपन्न वुमें से को तूम है तूम मुझे से कौन प्यार करता है राज़ है राजा तुमने सिर्व उसकी शरारते देखिए मैंने उसका दिल देखा है यार करता है तुम से बहुत प्यार करता है और अगर प्यार करने वाले को उसका प्यार ना मिले तो सास लेना भी मुश्किल हो जाता है जीना मुश्किल हो जाता है सुराच, आज तुम कुछ बदले-बदले से लग रहा हूँ देखा, बात बदलने की कोशिश मत करो सपना देखो, मेरी बात को गवार करो राचा अच्छा लड़का है और तुम सब बहुत प्यार करता है बहुत प्यार करता है लड़की का दिल चीतना सबसे मुश्किल और सबसे असान काम है कभी वो अपने दिल एक पल में दे बठती है और कभी महिने लग जाते हैं लेकिन वो पैसना नहीं कर पाते हैं और तुम्हारे पस वक्त पहुत कर है अरे बड़े भाईया उस छेशाड के गाने तक तो ठीक है लेकिन मुझे नहीं पता था कि आपकी शायरे मुझे गा के सुनानी पड़ेगी इसमें मुश्किल क्या है मैं हूना चलो गाओ क्या अबषे कर है मैं हमु़ेगे हborgरे था पहे सम पता तक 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 है हरे भाओ हरे भाओ हरे भाओ हरे भाओ कर दो कर दो मेरी महभूबा है तू खुशबू का छोका है तू तू हर पल मेरे खयानों में है मेरी महभूबा है तू खुशबू का छोका है तू तू हर पल मेरे खयानों में है दिना तुम को देखे तुम्हारी कसम मेरी सांस चलती नहीं मेरे दिल पे छाया नशा हाँ तेरे प्यार का तेरे प्यार का मेरी महभूबा है तू खुशबू का छोका है तू तू हर पल मेरे खयालों में है कर दो खुशबू तू हुआ गुशबू तू हुआ तू हुआ तू तू हुआ जिलике खुआ तू हुआ आई जमी पे तु मेरे लिए तू आसमा की परी तरहा अखेले तेरी याद में मैं लिखता रहा शायदे आई जमी पे तू मेरे लिए तू आसमा की परी तरहा अखेले तेरी याद में मैं लिखता रहा शायदे पल के उठा की ना जुकाओ मौका यही तू है दीदार का तेरे प्यार का मेरी महभूबा है तू खुशबू का छोका है तू तू हर पल मेरे ख्यालों में है जहरे से तेरे जहलकती हया तुझ में शरारत भी है आखों में तेरी जो तकरार है तो दिल में महाबब भी है जहरे से तेरे जहलकती है तुझ में शरारत भी है आखों में तेरी जो तकरार है तो दिल में महाबब भी है तुझे में वफा है, सादगी है, रंग जुदा है, मेरे यार का, तेरे त्यार का मेरी महबुबा है तो, खुश्बु का छोका है तो, तो हर पल मेरे ख्यालों में है दिना तुम को देखे तुमारी खसम, मेरी सास चलती नहीं, मेरे दिल पे चाया नशा तेरे तेरे का, तेरे तेरे का प्रोग तो, तेरे तो, तेरे का तेरे तो, तो तो, तो, तेरे, क्याओी है कर दो कर दो कि तुम सूरज हो ना मेरे बेटी के दोस्त देखा पहचान लिया ना बेटा हा माजी पहचान लिया आपने वो नालायक नहीं आया ना मैं जानती थी वो नहीं आएगा पर देखती हूं कितनी देर बचता है चले चलो है कर दो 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 आजा है कर दो दो माजी कि प्रणन भाट आथा की कुछली मेरा बेटा सूरज सूरज आज सुबह इतने जल्दी उठ गए तुम तो सारी रात के जागे हुई लगते हो बेटा क्या बात सोई क्यों नहीं बाबुजी माँ यहां आ गई है बाबुजी मैं माँ को बता सकता हूँ न कि माँ उनका बेटा हूँ क्यों नहीं सूरथ बिल्कों नहीं क्यों नहीं बाबुजी देखो सूरथ मैं नहीं चाहता कि क्या नहीं चाहते आप हाँ क्या नहीं चाहते आप राजा से मिला तो मैं उसे बता नहीं सका कि महां उसका भाई हूँ क्योंकि माने नहीं उसे बताया मैं ढरता था कि और अब महां आ गई है बाबुजी मामा को क्यों नहीं बता सकता बाबुजी गले लगना चाहता हूं बाबुजी और गले लगाने के बजाए उसने तुम्हें तुद्कार दिया तुमसे दूर चली गी तुम से पावई नहीं मेरी बच्चे तुम्हे दुख बरदाश नहीं कर पावई सूरच तुम अपनी मा से कुछ नहीं कर औो कि नहीं बताओ के होने तुम्हें मेरा वास्ता आप इस बच्चे को अपना रहे हैं इसलिए मैंने आपको पूरी सचाही बता जी आप ही कहिए माँ बेटे के लिए दूरी ज़रूरी है कि नहीं बलवंची इसलिए इसके माँ को ये विश्वास दिलाना पड़ा कि इसका बेटा मर चुका है मेरी तो भगवान से यही दुआ है कि वो दिन जिंदगी में पर कभी ना आए जब एक बाद फिर से इनका आमना सामना हो खयामत हो जाएगी यह क्या मैंने तुझसे कहा था पहले प्रसाद लेना खाओगी वाह बचा ही कितना है वैसे तु कब ठीक से खाना सीखेगा तुझसे ज़्यादा खयाल तो मेरा सूरज रखता है जैसे तू नहीं वो मेरा बेटा हो सूरज तो माजी हरे सूरज बेटा आओ आओ बैठो कमाल है बड़ भाया आभी कि बाते कर रहे थे कम से कम सौर साल जियेंगे आप नहीं बेटा मजाच नहीं सच तुम्हारे आने से पहले हम तुम्हारी बात कर रहे थे मेरी बात मेरी क्या बात कर रहे थे माजी यही की सुरच बहुत अच्छा अब मैं बहुत भूरा हूँ लगता है मेरी मा को मुझसे चुरा लोगे बड़े भी है मा तो पहले बड़े बेटे की होती है चोरी छोटा बेटा करता है क्यों मा अरे मैं तो भूली गया था मैं इसलिए आया था क्योंकि बाबजी कह रहे थे कि आप घरा के सपना को देख लेते तो अच्छा होता अच्छा क्या बड़े भाईया पाल अच्छा होता तो पागल है सपना कोई गुडिया है जिससे मैं देखूंगी पर्कूंगी फिर पसंद करूंगी तुझे पसंद है सूरज को पसंद है तो मुझे भी पसंद होगी हाँ बेटा लेकिन मैं उसे मिलना ज़रूर चाहूंगी क्यों ना हम एक पाटी रख ले इसी बहाने में उसे देख भी लूँगी विल्लियान आइडिया माम माजी प्रसाद आँ बेटा ने प्रसाद खा लो बेटा नहीं बेटा सूरज यह सपना है ना माजी सपना माजी नमस्त्री जाओ बेटा राचा वहाँ है अगर कोई परी आश्मान से उतर कर इंसान के रूप में आपके सामने आए तो आप क्या को रही देखिए लेडीज और लेडीज माई लव माई लाइफ मेरी परी हेई एक बात तो बताओ अगर सपने जाची लड़के तुम्हें दिल नहीं देती तो तु क्या परते मैं अपसे शैरी कर लेता बहन जी आप तो शैर छोड़कर ऐसे गई के पता ही नहीं चला जी बिजनस के सिल्सले में चाना पड़ा और राजा गिवयच से वापस आरा पड़ा क्या करें इकलोते बेटे की खुश्यों का सवाल है इकलोते बेटे की वास्तमार ही पड़ती है अजया झाल कर दो झाल कर दो झाल कर दो कर दो कर दो राचा की सूरज कोई खुशी राज नहीं आती से मा लगता फिर किसी पुराने चोड में तर चगा दिया दनिया को प्यार बाठते रहता है लगने इसे इसे धर्द के सिवा कभी कुछ नहीं मिला आसू को पीता रहा घुट के मैं जीता रहा क्या कहूं कैसी है मेरी मजबूरिया तु मेरे सामने फिर भी है दूरिया मा कह कह के बुलाओं तुझको गले से लगाओं कैसे तुझे मैं बताओं बेवसी मेरी है क्या मेरी है क्या मेरी है क्या तु? मेरा बिटा, सोडु कि अपापुची ने मुझ से चूट कहा था कि तुम मेरा पंच्चा मेरी पेटे मेरा पंच्चा मेरा पेटा मेरा पंच्चा मेरा पंच्चा जोड़ेगा तुम्हेरा जलाजा जलाजा यार से तो जाता है तेरी शकल से कितनी नफरत है मुझे क्यों नफरत है मुझसे बच्चपन से लेके आज तक मैं ऐसी सवाल का जवाब घुमता रहा हूं तड़पता रहा हूं कि मुझ में ऐसी क्या बात है जिसकी वज़ा से तुम मुझसे नफरत करती हो क्यों नफरत करती हो मुझसे हां क्यों नफरत करती हो मुझसे इसलिए कि तु इंसान नहीं इंसान के रूप में धरिंदा है यूग राच यूग राच तो वो चंगली चानवर है जिससे समाज में रहने का कोई अथिकार नहीं है तुझे तो सलागों के पीछे होना चाहिए और मैं तुझे वहाँ पहुचा कर रहोंगी जच साब जच साब इस शैतान के जुम की चश्मदी दवा में खुद हूँ मैंने अपनी आखों से इसे उस गरीब लड़की की इज़त लूटते हुए देखा है और उसके बाद बड़ी बेरहमी से उस मासूं का गला काटते हुए भी देखा है देखिए जच साब देखिए इसे अभी भी कैसी खतरनात मुसको रहत है इसके चेहरे पर मगर मुझे इसका कोई डर नहीं इसकी धंकियों के बावजूद मैं आदालत में सिर्फ इसलिए आई है ताकि इनसाफ हो सके मिस्टर राजा अगर यह शौक के सद्में से जल्दी बहार ने निकले तो इनकी जान को खत्रा हो सकता है मुझे तो रखता है कोई गहरा सद्मा पहुचा है कैसा सद्मा डॉक्टर साम ऐसा नहीं हो सकता क्योंकि कल तक तो ठीक थी खुश थी फिर अचानक यह मिस्टर राजा यह अचानक नहीं हुआ मेरे ख्याल से इन्हें इस तरह के दौरें पहले भी पढ़ चुके आपके फैमिली डॉक्टर से आपका कॉंटेक्ट हुआ जी अभी तो नहीं क्योंकि हो कांफरेंस के सिलसिले में अमेरिका गया हुआ है लेकिन हम लोग कोशिश कर रहा है प्लीज कॉंटेक्ट हिम ऐस सुने इस पॉसिबल ओकी पापुजी डॉक्टर क्या कह गया है परी समझ में नहीं आया है अंधेरे में ही रहने दीजिए पापुजी कुछ अलब परदाश नहीं होता मैं जानता हूं तुमारा दुख बहुत बड़ा खेवेटे लेकिन इस दुख को बरदाश करने के लिए उपर वाले ने एक मजबूत सीना भी तो दिया है तुम्हें अंधेरों से बाहर आना होगा बेटे खुशियों का रास्ता खुद तो लाशना होगा मेरी मा कैसी है बापुजी उसी हालत में है कुछ नहीं होगा मेरी मा को कुछ नहीं होगा वो ठीक हो जाएगी मा मैं तो तुझे समझ नहीं पाया लेकिन तू मुझे समझती है बस मेरी मा को ठीक करते है बड़े भाया हर बार बस आप मुझे चौक आई देते है हर बार ऐसा कुछ कर जाते है जिसके कुई वज़ा ही नहीं होती मैं सोच भी नहीं सकता था कि आप मा को मिलने नहीं आएंगे दिल तो कई बार किया लेकिन हमत नहीं होई मैं मा को इस हाल में देख नहीं सकता लेकिन मा तुम्हारे ग़र आई क्यों थी? मैं अचानक पाड़ी से चलाया था उन्हें अच्छा नहीं लगा मुझे वापस बिलाने आई थी लेकिन मा ऐसा होगा क्या? चुमा को इतना जबर्दस तारा पड़ा? इसी बातें मुझे परिशान कर रखा है समझ भी नहीं आता? वो चीखनी चलाने क्यों लगी? लेकिन सूरज ये इस बात को छोड़ो ये बताओ मा कैसी है? मा की हालत बात सीर्या से बढ़ वाई है दो रातों सोनों ने अपने बलके तक नहीं चपकी बस अत्तर की तर गुमसुंबैटी रहती है डॉक्टरों को कहना है कि उनकी हालत बात ना सुके अगर उस सद्मे से बाह नहीं निकली तो जो पिटा जाए मत बाह नहीं चपकी सो गई ये जमीन, सो गया आसमा, नींद में खो गया, देख सारा जहा, पलकों पे सपने सजाए, धीरे धीरे बाहों में जुलाए, मां गागा के सुलाए, आरिया निंदीया तू आ, निंदीया तू आ, निंदीया तू आ तेरे सिवा क्या है मेरा, एक तु मेरा आसरा, हो के तुझ से जुदा, कुछ भी कर जाऊंगा, जी सकूंगा ना मैं, तनहा मर जाऊंगा, बाहों में छुपा ले मुझे, सीने से लगा ले मुझे, रभ कसम है तुझे मा मुझे, यू ना रुला, यू ना रुला, आ आ भी जाऊंगा, तु तु अज़नी, सिर्छ कहाता है, यू ना यह सब जूट है, हाया, यू पर आपने, सूरच प्लीज, तो मर्येवे इंसान को जंदा नहीं कर सकते, पुलीस का रिकॉर्ड साफ बता रहा है कि वो आदमी मर चुका है एक्सिडेंट में और उसकी लाज तक नहीं मिली ऐसा होता है सूरज तो फिर ऐसा भी हो सकता है ना कि योगराज ने पुलीस की आँखों में धुल जोकने के लिए अपनी मौत का बाहना बनाया हो यह देखो यह पुरी फाइल में उसके एक भी तस्वीर नहीं है ना कोई सबूत ना कोई निशान और यह यह सब पन्ने भाड़े हुए अगर उवा मर गया है तो अपर यह सब कुछ कुछ ने किया हां तुमारी यह पुलीस की फाइल्स कुछ भी कहें लेकिन मेरी मा का कर्स चुकाई बेना योगराज बन नहीं सकता रिलाक्स सूरज मैं कमिश्टर साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमें दोबारा योगराज की फाइल्स खोलने के इजासत देते हैं आए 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 नमस्कार नमस्कार ठाकर साम अपचानक धरंपूर में कैसे वो तो हमारे एंपी देश्मुक सहाब का आग रहे था इसलिए मुझे आना पड़ा कैसे हैं आप अच्छा हूं कृपा है आप यहां पर महिला कल्यान के लिए कुछ नए कारिक्रम करने वाले हैं अब मेरी अपनी कोशिश रहती है कि दभी कुछली महिलाएं समाज में आगे आए और एक सम्मानित दर्जा हासिल करें महिला कल्यान के कुछ कारिक्रम मैंने बनाए हैं अब देखना है कि इश्वर हमारी कितनी मदद करता है जी बिल्फ नमस्कार सूरज का का सूरज का हूआ कौन दूब गया नहीं मताफ का फोन थी मैंने उसकी घंटी बज़या जेए हूँ मर गया है चलो है इमद भाई आपने ठाकर साथ से जूग क्यों बला कि आपने सूरज को मरवा डाला अरे मेरे बाप अगर मैं ठाकर साथ से जूट नहीं बोलता तो वो मेरी फाट डालता इतनी दज़्या भी खेरता कि सीना मुश्किल हो जाता सलाइस सूरज का मुझे जल्द से जल्द कुछ जोना कोछ करना अपने अपसका है और अका सीटए एसे पूंद कि मुझे नहीं मालूँ मुझे बचा था नहीं पैचाना नहीं तो सूरज भी नहीं पैचाने का इम्मद भाई यह क्या हरकत है इस जखमी शेर से मुझे बचा वरना सूरज सूरज लेकिन तू ने तो कहा था कि जूट जूट बोला था जूट बोला था नहीं तो आप मेरी घंटी बजय डालते लेकिन उससे किसे बता चला कि मैं योगराज को जानता हूं लेकिन वो योगराज को ढूंड क्यों रहा है मेरा इसा कौम सा कुनाः जिससे सूरज जैसा दिश्मन खळा हो गया बता हिमबद का अ बता हिम्बद का आ voll ढौ snakes good morning good morning dr. असी हैं आप अचीं very good mr. आज आज आप चाहाऊ तो अपनी मां को ले जा सकते हैं लेकिन complete बедरस लेना होगा आपको वोगे, शीज वेरी वीग, टेक किया जबस्ते दॉक्ट मा, चले, जब में टेक यूँ आओ गया है सपना आज तो मैंने ठान लिया था कि तुमसे मिलकरी रहोंगी क्यों? क्या हो क्या गया तुम्ही सूरज? मुझे, कुछ भी तो नहीं हुआ तो फिर तुम पहले जैसे क्यों नहीं रहें सूरज अक्सर मुझे यू लगता है जैसे कोई बहुत बड़ी बात चुपाने की कोशिश कर रहे हो स्यादा मिलोगे तो वो बात खुल जाएगी ऐसे कोई बात पीने सपना देखो, रात होगे तुम जाकर सोजाओ सूरज, कैसे दोस्तों तुम अटलीस मुझे बड़े तो विष्ट करो आज तुमारा बड़े है हम अब बड़े दुनिया की सारी खुशियं तुम्हे मिले थांक्स आज अगर मैं कुछ मांगो तो दोगे जो भी मांगो प्रामिस प्रामिस तो कल तो मेरी बड़े पाटी बच जरूर आओगे परस आओँगा बाहना बना गर टाल तो नहीं दोगे देखो प्रामिस किया है जरूर आओँगा ये दिस इस ब्यूटिवल कैनी की में दिस पूर आपके नाइस रहे हैं क्या करें आप इसे क्यों दिखा रहे हैं सौरी सर ये हार बेका हुआ है आपको छोर देख लीजिए सर प्लीज मुझे बात परसंद है आपकी हार मैं देख शुका हूं सर मैं डीपी जूलर से महेश बोल ला हूं सर आपने एक हार पसंद करके हमारे यहां पे रखवाया था आप कहें तो मैं घर पे बिजवाद हो या आप किसी को बेज रहे हैं सर हार लीजिए आप तो भूल भी के अरे भाई वो बलवन साहब जुगनु जी सारी फैमिली के साथ आये थे ना आप और उनके साथ वो मैंमान थी या नाम था उन था सपना हाँ सपना जी उनके लिए पसंद करके रखवाय था आपने याद आया सुरे साहब हाँ याद आया देखिए आप मुझे उसकी जरूरत नहीं आप किसी को भी बेच सकते हैं ओके या लकी सर आप ले सकते हैं जी शाम भी खुब है पास महबूब है शाम भी खुब है पास महबूब है जिम्दगी के लिए और क्या चाहिए शाम भी खुब है पास महबूब है आश्की के लिए और क्या चाहिए शाम भी खुब है पास महबूब है क्या हसी है समा, धरकन है जवा, क्या हसी है समा, धरकन है जवा, दोस्ती के लिए और क्या चाहिए शाम धी खुब है, पास महभूब है चांद की चांदनी, आसमा की परी, शायरों के लिए तु है एक शायरी हो, रेखते ही तुझे दिल दिवाना हुआ, चाहतों का शुरू एक फसाना हुआ रंग है नूर है चेन है खुब है अब खुशी के लिए और क्या चाहिए शाम भी खुब है पास महभूब है हुस्न है, प्यार है, दिल है, दिलदार है हुस्न है, प्यार है, दिल है, दिलदार है बोलती है नजर चुप है मेरी जुबा हर किसी से जुदा है मेरी दास्ता ना किसी से कभी प्यार मैंने किया दर्द दिल ना कभी यार मैंने लिया साज है, गीत है, सुर है, संगीत है साज है, गीत है, सुर है, संगीत है मौसिक लिए और क्या चाहिए शाम भी खुब है, पास महबूब है जिन्दगी के लिए और क्या चाहिए शाम भी खुब है, पास महबूब है आशकी के लिए और क्या चाहिए आज हमारे बीच मौजूच श्री राजपाल ठाकुर साहब हम लोगों को बताएंगे कि बलातकारियों को क्या सजा मिलनी चाहिए ठाकुर साहब इंसान क्यों ये भूल जाता है कि उसे एक औरत नहीं जन दिया है क्यों वो उसी औरत को अपनी हवस का शिकार बनाता है उसकी जद लूटता है उसके साथ बलातकार करता है हमारी नजर में बलातकार क्तल से बड़ा जुर्म क्योंकि क्तल में तो इंसान सर्फ एक बार मरता है लेकिन बलादकार उसे बार-बार मारता है जिंदगी भर मारता है और और जिंदगी भर इस बात के लिए परिचान रहती है जिसमें उसका कोई दोश नहीं और भगवान का सबसी बड़ा बर्दान और अब और तरजा भगवान के समक्षे लेकिन पता नहीं क्यों अब असकी आग में अंध्यों करको शैतान उस पवित्र मूरत को तोड़ने की कोशिश करते हैं और ऐसा घिनोना काम करने वालों को सिर्फ साथ साल की सजा नहीं बल्कि उन्हें सडक पर खड़ा करके गोली मार देनी जाहिए शुक्रिया सर यह सी होटल का मालिक है सूरज और यह वही लड़का है जिसने आपकी फाइल पाकी सारे लोगों की तालियों में हमने अपने लिए मान सम्मान पाया लेकिन आपकी तालिय हमारा मजाक उड़ा रही है ऐसा लगा मुझे मुझे भी ऐसी लगा जैसे आपकी जुबान आपके चेहरे का साथ नहीं दे रही है आपको नहीं लगता है उसे गोली मार कर उसकी मौत आसान हो जाएगी तो फिर कैसी सजा देनी चाहिए उसे उसे तरपा तरपा कर माना चाहिए उसकी आँखे निकाल देनी चाहिए जिन आँखों से उसने औरत को हवस की नजर से देखा उसके वो हाथ काट देने चाहिए जिन हाथों से उसने औरत का आचल कीचकर उसे बेएज़त किया उसे सड़क पकड़ा करके कोड़ों से मारना चाहिए इतना मारना चाहिए कि उसके जिसम का जरा-जरा जखमी होकर बाफी की भीक मांगे वाख कैसी अच्छी सजा सोची आप इतनी नफरत इतनी नफरत की कोई खास वज़े बुराई से नफरत करने के लिए कोई वज़ा की जरूरत परती है आपको ठाको ठाको सहाथ अब डिल्चस्पट अइन्सान लगे तो मांग है फिर आपकी जुबान आपके चेहरे का साथ नहीं दे रहें सच बोलने वाले दिल्चस्प में कड़े लगते हैं भी हो सकता है फिर हमारी जुबान हमारे चेहरे का साथ ना दे लेकिन तुम जैसे लोग हमें बहुत पसंद लेकिन आख हमें बिलकुल बसंद नहीं है आखर अतनी बुरे क्यों लगे हम तुम्हें हमारी पहली मुलाकात हैं नहीं ठाको साफ हम अजने भी नहीं मिल चुके हैं अजने अजने पता नहीं लेकिन मिल चुके हैं कि मैं समझ गया हमत कि तुम्हारे बस की बात नहीं अब तुम सिर्फ देखो कि मैं तुम्हारे शेर को कैसे भीगी बिली बनाता हूँ चलो डैवर आप मुझे बताते क्यों नहीं कि जो बार-बार मा को दोरे पढ़ते हैं उसके पीछे वजह क्या है मेरे लिए ये बात कहनी जितनी मुश्किल होगी उससे कहीं ज्यादा तुम्हारे लिए सुननी मुश्किल होगी पर सो पहरे तुम्हारी मा के साथ एक हादसा हुआ था मैं आप हस्पिटल में डूटी पर था तो वो बात नसीब जिसे हमसे अलग करके शहर में छोड़ दिया क्या तो तो सुरुज है नगा बड़ बाई बड़ बाई मैं दोनू राजा मुझे यहाँ पर क्यों बलाएं तुने क्योंकि जो बात मुझे आपसे करनी थी ना ही वो हवेली में हो सकती थी और ना ही आपके घर में और फिर पी इसलिए ली थी क्योंकि होश में तो यह बात बिलकुल नहीं हो सकती थी जूए आपको चाहिए। इसी क्या बात है राजा। अग्यों सिरु राजा। छोटे भाय कहके नहीं बोलाओ गक्ले नहीं लगाओगे। अपके असान को, आपके प्यार को, आप लगानीयों कि किसे बीछीधित को समझ नहीं पाए। जो आज पता चला कि बढ़ा वहीं सच मुझ कितना बढ़ा होता है हाँ भाया भायो कर भी कितनी अलग-अलग किसमत है हमारी सारे सक मुझे और सारे दुकाप का सारी खुशियां मेरे हिस्से में और सारे कम आपके हिस्से में मां का सारा प्यार मुझे मिला और आपको सिर्फ नफरत मां के मुझ से बैटा क्या के बुलाने वाली आवाज को भी आपता रसक है आया आपके तकलीफों के बार में सोचता हो न तो भी अब कोई तकलीफ नहीं है राजो मेरा भाई मेरे पास है अगर यह सच है तो सुरज ने अपने ख़त तुम्हें क्यों दिये क्योंकि वो मेरा भाई है सबना चोटे भाई की कुश्यों के लिए अकसर अपने खुश्या कुर्बान कर देते हैं बड़े भाई सबना मेरा भाई को उसकी सिंथेगे में सिवाय दुखों के और कुछ नहीं मिला तुम तो जानती है बदनसे भी कैसे उसके साथ साथ चलती है ऐसे भाई की कुर्बानियों का मैं क्या चवाब दो सबना मेरी मदद करो प्लीज मेरी मदद करो मैंने चाहता कि जिस तर बच्पन में मैंने उसे उसकी माद चीनी थी आज बढ़ाओकर उसे उसका प्याद चीन लो सबना मेरी सबना मैं सबना चाहता झाल झाल सूरज एक सच बात बताओगे पूछो किया तुम्हें से प्यार करते हो यह कैसे सवाल हुआ सीधा और बिलकुल साफ तुम्ही ने कहा था ना प्यार का रिष्टा एक अचीब रिष्टा होता है दुनिया के सारी रिष्टे इसे एक रिष्टे में समटकर आ जाते हैं मैं जानना चाहती हूं सूरज यह सारी खात तुमने मेरे लिए लिखे थे सिर्फ प्यार का रिष्टा ही सब कुछ हता है दोस्ती का कोई रिष्टा नहीं होता तुमने ऐसे सोचा भी कैसे तुमने दिल में ये शक आया भी कैसे इन खदों की वज़ा से इसमें जो नाम लेका है सपना उसकी वज़ा से अरे क्या दुनिया में सिर्फ एक ही सपना है इतफाक से जिस रड़की को मैंने चाहा उसका नाम भी सपना था क्या वो मेरी नहीं हुई किसी और की हो गई मुझे क्या पता था कि मेरे अखाद मेरे भाई के काम आएंगे मेरी सबसे अची दोस्त मेरी दोस्ती को नहीं समझ पाएं मेरी दोस्ती को अब आपकेशिए भाईनिया नहीं एक किसी जाले रहे विए आइण जाहे नहीं कि आपकेशन से पाढ़ा उन्हें कि इस अजय शेलत जाहें ऑनखेशन से बड़ता Comics इसन दोस्ता रहता है अजय शेलता है विलोल वीच वल्लरी विराजमान मुढदनी धगत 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 वलललाट पट पाव के किशोर चंद्रशेखरे रते रते शण योग राज कि शोका लालाठ गवचिंव यहान जोट थादा अब शाद एक्षश भड़ी हैं बाएजितरा साफ-ड़ी हं जोड़ी नहीं है कुछ वासभा प्रम्लर कार्षशा मरहा हुचिंव यह Спार्या अमरे नचीς ने माद, ठाकर है, सब टीक हो जाएगा, मैंने कोई स्मे साय बांगा है, एक मिझे जलाया है्, प्लिए मुझे शूरज के जलाया है, वह वह सूरज ने नहीं है, वह अपनी शूरज ने जलाया है. लेगन बरलागा हैं, का रूप होता है जिसने मुझे भी बचाया और आपके साल का जाव भी दे दिया जो आपको बहुत परेशन करता था कि सुरज आपके पीछे क्यों पड़ा है हाँ गोगे जब मैं होश में आया तो ये डॉक्टर को मैंने सुरज के बारे में कुछ कहते हुए सुना सुरज मेरा दिल तो कहता है कि ठाकरु योग राज है क्योंकि जब भी हम योग राज को ढूने निकलते हैं तो कहीना कहीं से ठाकरु पीछ में आ जाता है हाँ सुरज लेकिन सिर्फ शक की कुछ अरे सबूत भी मिल जाएगा कभी कभी मुझ्रिम का डर खुद उसके जुर्म का सबूत बन जाता है हलो योग राज कौन योग राज वही योग राज जिसने कई साल पहले इसी धरमपुर में ना जाने कितनी मासुम लड़कियों के इज़द लूटी और फिर उनका गला काट दिया कि मुझे लगता है कि आपने कोई गलत नंबर डाइल किया है यहां पर कोई योगराज नहीं रहता यह ठाकुर राजवीर सिंग का घर है योगराज तुम ठाकुर बनकर दुनिया को दोका दे सकते हो लेकिन मुझे नहीं मैं कई सालों से तुम्हारा इंतिजार कर रहा हूं और तुम आगे यह ने कहां ना तुम्हें मैंने कहा तमसे के तुम्हें कोई गलत व MB हो गई मैं तुरी यहाँ अची तरह उसे पहचानता हूं सुनो तुम्हारे गंदे कामों का सभूत है मेरे पास सौधा करना चाहता हूं तुम्हारी जिंदगी का जिर्फ तचास लाग हालो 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 अब अगर वो यह उसका कोई भी आदमी वहां पर पहुंच गया तो उसका मतलब यह हुआ कि ठाकर ही योग राज है मैंने प्रतिज्ञा की है जिम हिलाओ के उपर अत्याचार करने वाले इस पुरुष्ट समाज को एक नया टो एकर्दाई एक भी जुब मरे भी यह व minced और करदे है क्युब मिया एक्युब मिया तर्वे सक्ट करो कि खुब म है अब अब आप अब अब कि अब कि अब कि अब कि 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 वैसे तो पहली मुलाकात में तुझे देख के सोच में पढ़ गया था कि अब बाबुची जैसी नरम चीज ने कि सूरच जैसी इतनी गरम चीज को कैसे पैदा कर दिया कि वह तो बाद में मुझे पता चला कि तू तो अपना चाहिज अलाद है कि इतना गुस्सा कि एक सची बात पर इतना गुस्सा सूरच आज तेरी मौत ता है क्यों तुझे दिखाई नहीं देता दांसे देखो आज मेरा चेहरा मेरे जबान का साथ देरा है मानना पड़ेगा तुझे आखर तुने मुझे पैचानी लिया कि मैं योगराज हूँ जिस योगराज से लोग आँख मिलाते हुए तरते हैं उसके उपर तुने आथ होता है बहुत गलत अंदाज लगाया तुने मेरी ताकत का तुन पुझतिल और कायर है औरत की आबरू तो लूटना जानता है लेकिन उस पाक के अंज से जिस तेजाब का जनम होता है उसका सामना करने की हिम्मत नहीं है तेरे अंदर इसलिए मुझे बांद कर ही जड़े की तरह पेश आ रहा है क्या का तुने है यह जुड़ा तेरा इस दुनिया में होना तेरे शब्दों का साथ नहीं देता सुद्ध वाकई बहुत जानत तुन पिल्कुल अपनी मापे गया है बेटा पता है वो भी बहुत जानदार थी शाराब के प्याले की तरह इक्तम नशीली पूने मा के चांद की तरह जवान खुलते कड़ाये की तरह है रितम करो हुआ झाल lol प्राइब थाल अ व्र jáएब अ करें जग पल्ढ पल्ण शो शुख जो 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 एक अधमी एक तनहाने अधदा अधमी तुम्हारी पूरी पुरी पुर्स फोर्ट की पकाल जैसे भी हो ढूंडों से इसके पहले की वो कुट्था हमें काटे उस कुट्थे को काट डालो समझे ठीक है थागुर्साब सुरज तुम फॉरन हो जगा छोड़ दो एसपी राणा को तुम्हारा पता चल गया है और वह तुम्हारा इंकाउटर करने निकला है और सुनो सुरज पुलीस के सामने ठाकुर का पड़ता फाश हो गया है इसकी फिंगर प्रिंट्स से थाबित कर दिया है कि वहीं योग है जाँ करेंडर टुम्हारा तुम्हारा और इस वाग झाल झाल प्लेटफर्म नमबर एक की गाड़ी यार्ड में जएगी इसलिए आप सभी सिनी विदन है किस ट्रेन में ना चड़ेगे जब ट्रतल नहीं तो तेरे दोनों बेखों को गोली मातूं आप मुझेत करे एाम सभी एलिए इसलिए गायदने यिढ करे जब धर भी सेलिए भी अई अध अअज ये कि अडता है कि सब्वार्फों दूश कर दो हुआ अज वारे सीटी धो कि सब्सकेड़र कि सब्सक्ति अगा है कि से लुटर्ण दोर्ट वे वे ठीक मारतीं कर दो कर दो कर दो कर दो हो कर दो कर दो झाल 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 झाल